हेलो एवरीवन, आज का जो मेरा सेशन है एक इंपॉर्टेंट सेशन है। अगर आप लोग अपना कंप्यूटर फील्ड में या आईटी इंडस्ट्री में करियर बनाना चाहते हैं तो आफ्टर ट्वेल्थ क्या करें। ट्वेल्थ के बाद काफ़ी कंफ्यूजन होता है हमें कि हम क्या करें, BCA करें, बीबीए करें, बीकॉम करें। ऐसे में मैं आपका ये जो सेशन है आपके काफ़ी सारे कंफ्यूजन डाउट दूर करेगा। फिर भी कोई क्वेश्चन रह जाए तो आप जरूर पूछिएगा, मैं अगले सेशन में उसका रिप्लाई भी दूंगा। तो आज का जो सेशन है बेसिकली वो है कि करियर इन कंप्यूटर या प्रोग्रामिंग। जब भी बात आती है करियर इन कंप्यूटर या प्रोग्रामिंग की तो हमारे पास आईटी इंडस्ट्री में जाने के दो तरीके हो सकते हैं। कौन कौन सा? एक तरीका तो ट्वेल्थ के बाद सीधा सीधा होता है कि आप आईआईटी या एनआईटीज या किसी प्राइवेट कॉलेज के थ्रू बी या बीटेक कर लें, राइट। एक तरीका आईटी में या कंप्यूटर साइंस ब्रांच में, एक तरीका ये। दूसरा तरीका क्या है, आप मान लीजिए, पर ये आईआईटी की बात जब हम करते हैं तो आईआईटी केवल वही बच्चा कर सकता है जिसका सब्जेक्ट पीसीएम हो। अब मान लीजिए कि आपका ट्वेल्थ में बायो है, कॉमर्स है या आर्ट्स है, फिर भी आप आगे जाके आईटी इंडस्ट्री में अपना करियर बनाना चाहते हैं, तो ऐसे में क्या करें? तो ऐसे में आपको एक अच्छी डिग्री की जरूरत पड़ेगी, जब भी आप वो बड़ी कंपनी में जा सकते हैं। अगर आप सोचते हैं कि मैं गूगल में जॉब करूं, फेसबुक में जॉब करूं, कोई भी बड़ी आईटी इंडस्ट्री में, माइक्रोसॉफ्ट में जॉब करूं, एप्पल में जॉब करूं, तो किसी भी बड़ी इंडस्ट्री में जाने के लिए आपके पास एक अच्छी डिग्री होना जरूरी है। तो ये एक तरीका हो सकता है। पर अगर आप मान लीजिए कि आईआईटी के थ्रू नहीं जा पा रहे हैं, बी बीटेक एनआईटी के थ्रू नहीं जा पा रहे हैं, तो किसी, मेरा मतलब पर्सनल सजेशन है कि किसी प्राइवेट कॉलेज से बी बीटेक करने से ज्यादा अच्छा है कि आप BCA करके एमसीए करें और एमसीए एनआईटी से करके एक अच्छी जॉब लें। आज हम देखें तो एनआईटीज में बहुत अच्छे placements हो रहे हैं। तो मेरा ये सजेशन है आपको कि आप अगर आईटी इंडस्ट्री में करियर बनाना चाहते हैं तो ये दो रास्ते ही लें, या तो आईआईटी या एनआईटी के थ्रू बीई बीटेक करें पहला, नहीं तो ग्रेजुएशन करें। और ग्रेजुएशन में भी BCA एक बेस्ट कोर्स है। इसको लेके मन में कई सारे क्वेश्चंस आते हैं, वो भी दूर करता हूं। BCA एक बेस्ट ऑप्शन है और BCA के बाद आप एमसीए करके आईटी इंडस्ट्री में इंटर हो सकते हैं। कई लोगों को ये ऑप्शन नहीं पता होता है कि जैसे एनआईटी ट्वेल्थ के बाद एनआईटी आईआईटी के थ्रू आप एनआईटी में जा सकते हैं, वैसे ही BCA करके या बीएससी करके, इवन बीएससी भी कर सकते हैं, पर BCA पे ही मैं क्यों फोकस कर रहा हूं उसका रीजन बताता हूं। ऐसे ही एमसीए करके भी, मतलब BCA के बाद एमसीए का एग्जाम देकर भी आप एनआईटीज में जा सकते हैं, यानी पूरी तरह से अपना टेक्निकल फील्ड में या टेक्निकल इंडस्ट्री में करियर बना सकते हैं। अब बात आती है कि BCA को लेके कई बच्चों के मन में एक क्वेश्चन होता है कि बीएससी या बीएस, BCA में क्या अच्छा है। मैं आपको बता दूं कि आप बीएससी करें या BCA करें, कोई दिक्कत नहीं है, आईटी इंडस्ट्री में करियर बना सकते हैं। पर बीएससी में कई बार क्योंकि फिजिक्स केमिस्ट्री जो होते हैं वो हमारे रिलेटेड सब्जेक्ट नहीं होते अगर आईटी इंडस्ट्री में जाना है, तो ऐसे में हम एक तो उन्हें अननेसेसरी पढ़ते हैं, दूसरा कई बार बीएससी में परसेंट बनाना मुश्किल होता है।
और अगर आपको आईटी इंडस्ट्री में ही जाना है तो आप वो सिलेबस या वो सब्जेक्ट पढ़ें जो आपको आने वाले समय में काम आए। तो इसलिए BCA एक अच्छा ऑप्शन हो सकता है। दूसरा, एक कंफ्यूजन हमेशा रहता है हर बच्चे के मन में कि क्या BCA के बाद अगर मान लीजिए मन में बाद में आया कि मुझे सिविल सर्विसेज में जाना है, यानी यूपीएससी देना है, या मेरे मन में आया बैंकिंग देना है, या मेरे मन में आया कोई गवर्नमेंट सेक्टर में जाना है, तो क्या BCA के बाद ये ऑप्शन खत्म हो जाते हैं? नो, BCA के बाद भी आप हर तरह का एग्जाम दे सकते हैं, ये सबसे अच्छी बात है, और साथ में आईटी इंडस्ट्री में भी करियर बना सकते हैं। पर सपोज आपने बीकॉम किया, सपोज आपने बीए किया, तो क्या होगा कि आप फिर एमसीए में करियर नहीं बना सकते, यानी आपके रास्ते कम हो जाते हैं। इसलिए मैं आपको सजेशन दूंगा कि BCA एक अच्छा कॉम्बिने अच्छा ऑप्शन है ग्रेजुएशन के लिए, और BCA के बाद आप एमसीए का प्रिपरेशन करें, साथ में करें, इनफैक्ट फर्स्ट ईयर से करें। आज impetus gurukul में फर्स्ट ईयर से बच्चे प्रिपरेशन चालू कर देते हैं, तो फर्स्ट ईयर से ही आप एमसीए का प्रिपरेशन करें, और जो सपना बाई चांस आपका इलेवेंथ ट्वेल्थ में पूरा नहीं हो पाया वो आप ग्रेजुएशन के बाद एनआईटीज के थ्रू एमसीए करके पूरा कर सकते हैं। आज हर एनआईटीज में बहुत अच्छे प्लेसमेंट हैं, टॉप मोस्ट जॉब लगते हैं, थर्टी फोर्टी लैक्स तक का पैकेज जाता है। पर फर्स्ट ईयर सेकेंड ईयर से प्रिपरेशन करेंगे तो आपको उसके एडवांटेज मिलेंगे। तो मैं आपको यही कहना चाहूंगा, यहां पर ये बहुत शॉर्ट सेशन है कि BCA एक अच्छा career option है और BCA के बाद आप हर फील्ड में जा सकते हैं। पर स्पेशली अगर आप आईटी इंडस्ट्री में करियर बनाना चाहते हैं तो बीएससी या BCA, ये दो ऑप्शन है, और उसमें भी मैं आपको बोलूंगा कि आप BCA करेंगे तो आपके लिए ज्यादा बेटर है, कम लोड होगा, कम बर्डन होगा, और कंप्यूटर रिलेटेड सब्जेक्ट पढ़ने से आगे एमसीए में फायदा मिलता है। अभी आपने न्यूज भी सुनी होगी, पिछले कुछ सालों से पहले ही ऑलरेडी कई जगह टू ईयर एमसीए हो गया था, अब आने वाले समय में हर जगह टू ईयर का एमसीए हो जाएगा नेक्स्ट ईयर से। तो टू ईयर एमसीए के लिए अगर आपके कंप्यूटर ओरिएंटेड सब्जेक्ट होंगे तो आपको उसका एडवांटेज एमसीए में भी मिलता है। तो इसलिए मैं आपको सजेशन दूंगा कि आप BCA कर सकते हैं। अब क्वेश्चन ये आता है कि BCA कहां से किया जाए, क्योंकि BCA के बाद जब आपको एमसीए करना है तो एमसीए के लिए आपको प्रिपरेशन करनी होगी। एमसीए में जैसे nimcet एक एग्जाम है, इसकी डिटेल इंफॉर्मेशन मैं अलग से दूंगा। जेएनयू है, बीएचयू है, पुणे यूनिवर्सिटी है, है ना, ऐसे कई सारे एग्जाम्स हैं जिनके थ्रू आप एमसीए में करियर बना सकते हैं। पर उसके लिए प्राइमरी एजुकेशन लगेगी आपकी बीएससी या BCA. बीकॉम और बीए वाले कुछ ही लिमिटेड कॉलेज में एग्जाम दे सकते हैं। अच्छा, दूसरी बात, BCA के साथ एक और अच्छी बात है कि BCA वो भी बच्चा कर सकता है जिसका इलेवेंथ ट्वेल्थ में कॉमर्स था, जिसका इलेवेंथ ट्वेल्थ में आर्ट्स था, यानी किसी भी फील्ड का बच्चा BCA कर सकता है, कोई दिक्कत नहीं है उसमें। बट अब आपको BCA कहां से करना चाहिए, ये एक क्वेश्चन आता है।
तो मैं आपको ऑप्शन बताता हूं। BCA करने के लिए आपके पास एक ऑप्शन है कि आप impetus gurukul से भी कर सकते हैं, Impetus institute of professional education. इसके अलावा और क्या-क्या ऑप्शन हो सकते हैं वो बताता हूं। आप जिस भी सिटी या जिस स्टेट में हैं आप वहां की भी यूनिवर्सिटी से BCA कर सकते हैं। पर BCA करने से पहले दो तीन बातें जरूर जान लें। जिस भी यूनिवर्सिटी या जिस भी कॉलेज से करें, क्या पता करना जरूरी है। एक तो उनका सिलेबस लेटेस्ट है कि नहीं, ड्यूरेशन देखिए थ्री ईयर में होता है कि नहीं, क्योंकि मैं आपको बताऊं कुछ यूनिवर्सिटी ऐसी हैं, जैसे हमारे पास जब बच्चे आए कुछ बिहार वगैरह के या यूपी के, तो उनने जहां से BCA किया था वो BCA करने में उनको three and half year four year लग गए। तो आप ये जरूर पता कर लें कि आपका जो ड्यूरेशन है BCA का वो थ्री ईयर में कंप्लीट होता है कि नहीं। दूसरा, सिलेबस लेटेस्ट है कि नहीं। तीसरा, अगर आपका बैकग्राउंड मैथ्स नहीं है तो वो BCA की ही डिग्री देंगे कि नहीं, ये कई जगह पे दिक्कत होती है। तो थोड़ा सा ये पता कर लें। जैसे अगर मैं बात करूं, हम लोगों के पास जो इंस्टीट्यूट है Impetus institute of professional education, वो माखनलाल चतुर्वेदी से एफिलेटेड है। आप जरा माखनलाल चतुर्वेदी की साइट पे जाएंगे तो आपको वहां डिटेल मिलेगा, पूरा डिटेल मिलेगा। काफी लेटेस्ट सिलेबस है और टॉप यूनिवर्सिटीज में से एक यूनिवर्सिटी है, इसका एफिलिएशन है। और सबसे अच्छी बात है कि माखनलाल यूनिवर्सिटी में जो बच्चे का ट्वेल्थ में आर्ट्स, कॉमर्स, साइंस यानी किसी भी बैकग्राउंड का बच्चा BCA कर सकता है। तो ये एक एडवांटेज है। तो अगर आप, या तो मैंने पहला ऑप्शन दिया कि आप अपनी सिटी या अपने स्टेट से जहां से हैं वहां से कर सकते हैं, पर साथ में फर्स्ट ईयर से ही आप एमसीए का प्रिपरेशन करें तो अच्छा रहेगा। पर कई बच्चे ऐसे होते हैं जैसे हमारे लास्ट ईयर से ही बच्चों ने एडमिशन लेने चालू भी कर दिए। काफी सारे बच्चे बाहर के हैं, जैसे दिल्ली, बॉम्बे, बिहार के बच्चे आए जिन्होंने यहाँ पर एडमिशन भी लिया और वो BCA के साथ एमसीए का भी प्रिपरेशन कर रहे हैं। तो अगर आप फर्स्ट ईयर से ही BCA के साथ एमसीए का प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो ये भी एक अच्छा ऑप्शन है। उसके एडवांटेज ये है कि आप यहाँ पर आपके ऊपर कॉलेज का अलग से प्रेशर नहीं आएगा और आप फर्स्ट ईयर से ही एमसीए का प्रिपरेशन कर सकते हैं। तो ये एक ऑप्शन है। अगर आप सपोज इसमें क्या-क्या डॉक्यूमेंट रिक्वायर होते हैं ये मैं बता देता हूँ। जैसे टेंथ की मार्कशीट, ट्वेल्थ की marksheet, tenth passing certificate, Aadhaar card, ये सब जगह लगेंगे। Photograph, TC, migration certificate, caste certificate अगर है तो करेक्टर सर्टिफिकेट। अगर आपने ट्वेल्थ के बाद मान लीजिए किसी वजह से गैप लिया है तो गैप सर्टिफिकेट आपको लगेगा, ये हर जगह लगेगा। तो अगर आप सपोज इम्पीटस के थ्रू BCA में जुड़ना चाहते हैं तो क्या करना होगा मैं आपको बता देता हूं। उसके लिए मैं आपको शिवम सर का नंबर दे रहा हूं, आप इस नंबर पे शिवम सर से बात कर लें। अभी इस साल की एग्जाम में टाइम है, मतलब लास्ट डेट में टाइम है, पंद्रह अक्टूबर को एडमिशन क्लोज हो जाएंगे, इसलिए उसके पहले आप लोग शिवम सर से बात करके अगर आप भोपाल में एडमिशन लेना चाहें तो वो आपको सारी डिटेल बताएंगे। पर आप कहीं और भी लेना चाहें तो भी शिवम सर आपकी हेल्प करेंगे। ये सेशन का पर्पस बिल्कुल नहीं है कि आपको क्या, ये सेशन का पर्पस है कि आप समय रहते हुए राइट डिसीजन लें। जैसे मैं आपको बताऊं, कई सारे बच्चे जो हमारे साथ जुड़ते हैं उनमें से कुछ बच्चों ने बीकॉम या बीए किया होता है और फिर वो जब मुझसे पूछते हैं कि सर हम कंप्यूटर फील्ड में कैसे करियर बनाएं, तो उनके लिए काफी मुश्किल आ जाती है। स्पेशली वो एनआईटीज का एग्जाम नहीं दे सकते जो ट्वेल्थ के बाद बच्चा आईआईटी के लिए देता है। जैसे अभी लास्ट ईयर ही दो बच्चे ऐसे थे जिनका बीकॉम था और उन्होंने बीकॉम छोड़ के फिर से BCA स्टार्ट किया, यानी उनके जो बीकॉम का ड्यूरेशन है वो लॉस में चला गया। तो इसलिए मैं आपको बोलूंगा कि अगर आपका बिल्कुल जरा भी इंटरेस्ट है कंप्यूटर फील्ड में तो आप BCA से अच्छा कोई और ऑप्शन नहीं हो सकता। और सबसे खास बात यह है कि BCA के बाद मान लीजिए आपके मन में बीच में कभी आया कि नहीं मुझे कंप्यूटर फील्ड में नहीं जाना, मुझे तो गवर्नमेंट सेक्टर में जाना है या सिविल सर्विसेज में, तो भी आपके वो रास्ते हंड्रेड परसेंट ओपन है। पर बीकॉम या बीए के बाद ये रास्ता पूरी तरह से बंद हो जाता है। और आज हम देखें तो धीरे-धीरे कोविड, ये आईटी फील्ड में जॉब तो बढ़ ही रहे हैं और कोविड के बाद आईटी इंडस्ट्री में एकदम से जॉब बढ़ गए। क्यों बढ़ गए? क्योंकि आपको पता है अब सब चीजें ऑनलाइन होती जा रही हैं, चाहे वो एजुकेशन हो, चाहे वो शॉपिंग हो, चाहे वो मार्केट हो, हर जगह हम देख रहे हैं कि कंप्यूटर फील्ड का या आईटी इंडस्ट्री का रोल बहुत बढ़ता जा रहा है। तो ऐसे में सही समय पे सही ऑप्शन लें, कंफ्यूज ना हो, मिसगाइड ना हो, कोई भी कंफ्यूजन हो तो मैं आपसे बोलूंगा आप शिवम सर से जरूर बात करें, चाहे आप अपनी सिटी में भी एडमिशन ले रहे हैं, पर कहीं पे भी कंफ्यूजन हो तो बात कर लें। जैसे कुछ जगह ऐसी होती है जहां पर आप जब BCA करने जाओगे और आपका कॉमर्स नहीं होगा तो बोलेंगे आप BCA नहीं कर सकते, ऐसा है। जैसे बरकतुल्ला यूनिवर्सिटी में भी ऐसे ही कि ट्वेल्थ मैथ्स वाला ही BCA कर पाता है, तो अलग अलग जगह तो वो आपको हो सकता है बोले बीबीए कर लो, बीकॉम कर लो, ऐसे में आप मिसगाइड ना हो। माखनलाल के अलावा भी कुछ यूनिवर्सिटीज हो सकती है जहां से आप BCA कर सकते हैं, पर आप पता करके करें। दूसरा, करस्पॉन्डेंस BCA ना करें तो अच्छा रहेगा, जैसे इग्नो से होता है और इग्नो के अलावा कुछ और भी यूनिवर्सिटी है। जैसे मैं इग्नो का ही एक एग्जांपल दूं तो इग्नो से एक तो BCA टफ भी पड़ता है, परसेंट बनाने में मुश्किल होती है, कई बार बच्चों का बैक लग जाता है। तो इसलिए मैं आपको ये सलाह दूंगा कि आप किसी भी जगह से जहां से आप BCA कर रहे हैं, एक तो रेगुलर कोर्स हो, थ्री ईयर ड्यूरेशन का हो, सिलेबस अपडेटेड हो और वो प्रॉपर आपको BCA की डिग्री दे रहे हो, और उस यूनिवर्सिटी का आप रजिस्ट्रेशन जरूर ऑफिशियल वेबसाइट पे देख लें कि रेगुलाइज है या नहीं है। इन सब बातों का ध्यान रखें। कहीं भी कंफ्यूजन हो तो आपको मैं फिर एक बार नंबर बोल देता हूं, nine zero three nine four nine three seven five two, nine three seven five two, ये शिवम सर का नंबर है, मैं इसके डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा। आप सर से बात कर लें, वो आपके जो भी क्वेश्चन, जो भी डाउट होंगे वो आपके दूर कर देंगे। इन केस कभी फोन पिक ना करें तो अपना मैसेज ड्रॉप कर दें। और कभी भी जीवन में कोई जब करियर की बात आती है तो बहुत सोच समझ के डिसीजन लेना चाहिए, क्योंकि आपका एक डिसीजन आपके अगले दस साल, बीस साल, तीस साल बनाने वाले हैं। तो मैं हमेशा बोलता हूं कि शॉर्ट टर्म मत देखो, पहले ये सोचो कि आप लाइफ में क्या करना चाहते हैं। अगर आपका एम विजन क्लियर है तो कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है। Thank you and all the best.